बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके प्रेटूब चैनल सुकला स्टड़ी पॉइंट में मैं सियों सुकला आप सभी दोस्तों का हर्दिक स्वागत करता हूँ सोसियोलाजी का या वीडियो अंतक देख लीजिएगा तो आपको कोई भी डाउट नहीं बचेगा सोसियोलाजी में और खास करके जो चाचात्र हैं सेकंड समस्टर में है बिये के उनके लिए बहुत ही महत्यपूर बहुत ही अच्छी वीडियो होने वाली है चुकि आज के वीडियो के माद्धम से आप जानेगे कि आपकी परिच्छा में कौन-कौन से प्रसन आने वाले हैं और प्रसनों के उत्तर आपको कैसे लिखने हैं इन समझ चीजों पर हम चार्चा करने का प्रियास करेंगे अंत तक वीडियो देखेगा दस आती लग उत्रिये आठ लग उत्रिये प्रसनों पर कुल मिला करके डिस्कस्न करेंगे हम ओके ये बात जाने किएगा वहां से दीर भुत्रिये भी प्रसन आपके तयार हो जाएंगे तो बिलकुल आपको कहीं पर भटकने के आवसकता नहीं है इससे पहले दो और मानल वेपर हमने अवैलेबल करवा दिये हैं उसको भी इसी प्रकार से साल्ब करवाया है लिखिट टाइप के दो मानल वेपर अवैलेबल है तीसरा मानल वेपर है अबजेक्टिब का 4-5 मानल वेपर है उनको देख लीजेगा पांच मालक पर लगबग और लिखित के दो हो चुके हैं तीसरा मालल में पर है बहुत ही महत्पूर्ण है ठीक है तो एक प्रकार से important questions, answers में हमने रखें जो की previous year में लगातार पूछे जा रहे हैं ओके चलिए और भी subject के आपके जल्दी मैं जो है करवा दूँगा परेसान ना हो उसके लिए आप सभी लोग ओके first year and health का आप लोगों ने अभी रात के 8 बिजे से class चल लई थी आप लोगों ने देखा होगा तो उसमें बहुत सारी चीजे बताई गई होंगी उससे पहले कल भी आपकी class होई थी उसकी तो वो जरूर देख लीजेगा वो सभी के लिए महत्रपून है प्रस देखे बीए प्रथम और सेकंड समेस्टर ने दूतिय समेस्टर समाज सास्तर ने सोसियोलाजी भारत में समाज, संगठन, संगठन और परिवर्तन ये आपकी paper का नाम है अंग्रेजी में Society in India, Structure, Organization and Change ठीक है समाज का जो संगठन है, समाज की जो संगठन है उनमें किस प्रकार से परिवर्तन हो रहा है तो समाज की संगठन के बारे में पहले जानेंगे समाज की संगठन के बारे में जानेंगे जो समाज में भारत की समाज में खास करके है और भारती समाज में तीबर गती से जो परिवर्तन हो रहा है आज के भोतिकवादी समाज में जो एक परकार से भोगता बाद चला इसमें आप देखते हूंगे बजारबाद की जो बिचारधारा के माध्यम से आप देखेगा जो भारती संस्कृती रही हो किस परकार से दपती जा रही है इस समस्त मुद्दों पर आपको चर्चा करनी होती इसमें आई हम देखते हैं कैसे कैसे परस्ण आपकी परिक्चा में आते हैं यह की पेपर तीन खंडों में आपका आता है आ बा और सा खंड आ से अतिलग उतरी बा से लग उतरी और सा से दीर उतरी टाइप के परस्ण पूछा आते हैं जो अतिलग उतरी परस्ण होते हैं दस की संक्य आपको 50 सब्दों में लिखना होता है यह बात ध्यान नकिएगा ओके चलिए खंड आ के परस्नों को हम देखते हैं और जो खंड-भा होता है उसमें लगुतरिय के जिनको आप 200 सब्दों में लिखना होता है और जो आपका दीर घुतरिय वाला होता है वो खर्णसा में पूछा आता है जिसको आपको पांस सब्दों में लिखना होता है ठीक है देखे साथ नंबर मिलते हैं लगुत्रिये के और दिर गुत्रिये के और दिर गुत्रिये को आपको पांस सब्दों में लिखना है लगुत्रिये को दुईये सब्दों म उसको मत छोड़िएगा चुकि वो 7 नंबर का है तो 7, 35 नंबर आपका ये complete हो जाएगा इसके अलाबा ये 10 अगर आप तयार कर लेंगे अगर इन में से नहीं पता है तो बाकी जो पता है पत्दो मालवे पर देखा है तो आपको कहीं पर भटकने क्या हो सकता है कुछ पढ़ने क्या हो सकता और नहीं पड़ेगी सारे की सारे चीजे वहीं से पूछी जाएंगी ओके ये बाद ध्यान लगिएगा तो इस परकार से हम आगे बढ़ेंगे चब्त्स एपषित नहीं पता हैं तो पांच आप चाड़ लीजए की तीन-परसन भी उसमें से छोड़ने रहते हैं की इस ठीक लेंथा प्रस्त नहीं कि नगर की कोई चार भी सेस्ता है ये नगर होता क्या है भी या नगर क्या होता है नगर किसे कहते हैं तो एक बेक्ति हैं बिल काक्स बिल कॉक्स महोदे कहते हैं नगर की परिभासा को देते हुए कि जहां मुख्य व्यवसाय किर्सी है उसे हम क्या कहते हैं उसे हम गाओं कहते हैं और जहां किर्सी के अत्रिक्त वहां के लोग अन्य व्यवसाय में सलगन होते हैं या अन्य बेवसाय प्रचलित होते हैं उसे हम सहर कहते हैं या नगर कहते हैं यही परिभासा दी किसने बिलकाक्ष ने और बिलकाक्ष किया परिभासा कहीं नगर की परिभासा देते हुए गाओं की भी परिभासा देती है तो कहने का मेरे मतलब यह है कि यह परिभासा बड़ के simple सी परिभासा है ये परिभासा आप याद रख लीजेगा most important है एक जाम में लिख दीजेगा आपको पोन नमर मिलेगा इसके अरामा एक बिद्वाना और है बर्गल बर्गल महोदे कहते हैं बर्गल महोदे का कहा थे मुन्नमा बर्गल महोदे कहाते हैं कहाते हैं कि नगर एक ऐसी संस्था होती है नगर का संस्था बतावाते हैं के बर्गल कहाते हैं नगर एक ऐसी संस्था होती जहां के अधिकतर निमासी किर्सी कार के अत्रिक्त उद्द्यो बानी जतना विद्वान लोग आये हैं सब इधर उधर के अधर के सब वहे बतिया घुमाए फिराये के आपका बताई हैं बाकी कुछ है वहे नहीं तो परेसान बिलकुल भी नहीं जाओ धडलेक साथ आराम से लिखो जितना दबाएक लिखो उतने नंबर मिले ठीक है तो परे परेसाय संस्था है जहां यह बंत कैसे और दिग्तर निम्यासी किर्षिकार की अतरिक्त अन्य उद्योगे क्या होते हैं ब्यवश्त होते हैं टृक तो जहां वीं तही नहीं अन्युद्योगों में किसके अतरिक्त किर्सी के अतरिक्त अन्युद्योग कौन-कौन से हो गई से किसी कोई कंपणी में काम कर रहा है कौनों कुसी कंपणी में जो है प्रकार से अलग-अलग कंपणी होती सहरों में आप देखेगा बड़े-बड़े उद्योग होते है उन में लोग कार्य करते हैं, कोई टीचर होता है, तो उस खास करके गाउं में भी टीचर होते हैं, लेकिस शहरों में बड़ी-बड़ी उनियुपसिटीज होती हैं, तो वहाँ प्रोफेसर्स बगरा होते हैं, ये सब चीजे खास करके, ठीक है, समझ में आप आते हैं भाईया हैं आपस में लोगों में मलब की ऐसे कि हमार चाचा हुए ये काका हुए ये दादा हुए ये दादी हुए इनाना मोसी ये ये परकार के संबंद होता है तो गाओं में जो संबंद होता है वो मधुरम में संबंद होता है मधुरम में संबंद के साथी साथ गाओं में जो होता लगा होता है परस पर एक दूसरे में ठीक है एक दूसरे के परस पर लोग पूर खोते हैं गौहँआ में ऐसे तोहरी यह आठा खटमबा भगली जुरते मम्मी घेन जा एकाखा माग लावा निस पगले सट तो यह होता है गाउं का संबन्द अचा सहर का संबन्द जो होता है दोईतियक संबन्द उता है तो प्राथमिक संबन्द समझ में आए कि आटा खतम बात त्यल खतम मा जुरते मां गिरेल खरीदें आई पा रहा तुरूंत तो यह सहर माई है कि अगर तो नहीं पा रहा है तो यानि सहर में ब्यावसायों के माध्यम से संबन उत्पन होते हैं जैसे कि आप किसी के नोकर है आपका कोई बॉस है या आपका आपका आसिस्टेंट है कोई आप से उच पदपर है कोई आप से नीचे पदपर कार कर रहा है तो इस परकार के संबन पायाते हैं यानि कि सहरों में जो संबन उते हैं वो आर्थिक लिए होते हैं यानि कि रुपए पैसों के लिए संबन बनते हैं और गाओं का जो संबन होता है खास करके प्राचीन गाओं का जो पहले था वहाँ पर क्या था लोगों का आपसी लगाओ आज भी परिवारिक सदस्यों में गाओं गीराओं में आप लोगों का क्या संबंद होता है एक प्रकार से जो मधुरम में संबंद होता है जो प्राथमिक संबंद कहलाता है और सहरों में दुतियक समलप की चार विसेस्ता बताओ तो अब यही पर अगर आपसे पूछ लेता कि गाउं और नगर किसे कहते हैं गाउं और नगर में मुखे दो अंतर लिखिये या परसन पूछ सकता था कि गाउं की परिभासा दीजे या नगर की परिभासा दीजे तो आप बड़े आसानी से उन सभी परसनों के उतर को कर पाते इतना जब दे हमने बताया ठीक तो नगर की कोई चार विसेस्ता पहली विसेस्ता लिखो मुन्नवा सभी लोग पहली विसेस्ता लिख लिख लिखो काँ पी कलम उठाओ पहली बिसेस्ता है समुहूं एवन व्यक्तियों के बीच कार्यात्मक अन्योन आसरिता होती है कार्यात्मक बल्ब की यसे कोनों कारी करना है यसे कोनों स्कूल है मान लेते है या फिर कोई फैक्टरी है तो किसी factory में कोनो factory का पूरा मालिक है कोई manager है, कोई supervisor है, कोई security guard है कोई labor का कारी कर रहा है कोई एक प्रकार से उसमें इंजिनियर का कारी कर रहा है कोई पलंबर यह देखी सभी लोगों का जो संबन है कैसा कार्यात्मा करने हो नासृत यहनि कारी के द्वारा एक दूसरे पर निर्भर है, एक दूसरे पर डिपेंड है बिना labor के तो company चलेगी नहीं बिना मालिक के company खुलेगी नहीं बिना manager के managing director वगरा जो manage किया आता है हरी चीज को होगा नहीं बिना एक प्रकार से आप देखेगा तमाम प्रकार के लोग होते हैं तो परसपर company में कारी कर रहे हैं लोग एक दूसरे से किस प्रकार से सम्द्ध होते हैं कार्यात्मक रूप से सम्द्धित होते हैं अन्यो नासृत मलब एक के बिना दूसरे का चलाओ नहीं है इसी को अन्यों नसरीत कहते हैं आप लोग अन्यों नसरीत बहुत कठिन लगता होगा अन्यों नसरीता होती है दूसरी भिसेस्ता लिखो सभी को पता है पी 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 दुनिया भर के मोटर गाड़ी आवत ही रोट पर से जाबो कहूं यहार छुईगा क्यों करते तुरंते जगड़ा लडाई शुरू इस प्रकार से क्या होता है बहुत ज़दा घनी आबादी है लोगों के पास आप देखेगा कार गाड़ी मोटर खरीद तो लेंगे लेकिन खड़ी करने की जगह नहीं होती है पार्किंग जोडना पड़ता है इस प्रकार से नगरों की स्थिति है चीखे नगरों में केवल खाली है तो क्या सडके और भी सडकों पे गाड़ी मोटर जो है दबा करके ठीक यह बाद है नखिएगा तो यह दूसरी विसेस्ता तिसरी विसेस्ता यह है कि संदेश वाहन के साधनों की बहुलता यह नगरों में आप देखेगा संदेश वाहन संदेश भेजने के साधनों चाहे यातायात के साधनों कुछ भी साधनों बहुत जादा लाइ चुथा विसेषता ये है नगरों की कि प्राथमिक संबंधों का अभाव है मैंने बता था वहाँ पर दो ती एक संबंधों का अभाव होता है ठीक है समूहों और विक्तियों के बीच में क्या होता है मधूरम में, मधूरममयता का संबन्द , प्रावध में संबन्ध पाया जाता है, ठीक है, कल्चर के द्वारा जुड़े होते हैं, किलियर हो गाओ का अधार, प्रमुक किर्सी होता है , उसके अर्थव्यवस्था गाउं में पासपडोस का बिसेस महत होता है गाउं में जनसंख्या बिरल होती है गाउं में अधिकांस संयुक्त परिवार पायात है ये सब चीजे सहरों में कौन सी फैमिली पायाती है तो एकाकी परिवार पायात है तो ये तमाम प्रगार चीजे तो आपके समझ में तो आ गया होगा सारी चीज़े एक भी प्रसनाप का ऐसा नहीं बचेगा जो मैं ना बताया हूँ अगला प्रसनाप देखेगा दूसरा प्रसनाप के साथ अचे दीर गुतरी प्रसनका हो गया उत्तर ये मान के चलगे आप दीर गुतरी में इतना अगरी सब चीज़े आपने समझ लिया आसानी लिख दीजेगा खोब अच्छा नमबर मिलेगा अगला प्रसनाप धार्मिक बिविधिता में एकता को असपश्ट के चुकि भारत आपको पता है कि बिविधिता में एकता है ये एकता माला पीर भी सबी लोग एक साथ रहते हैं तो ये विविधिता में एकता हो गई इसी प्रकार से तो ये तो धार्मिक बिविधिता हो गई और पूछा भी यही जा रहा है लेकिन विविधिता इतनी संकेड नहीं कि केवल धार में विद्ता में संकुजित हो जाए ना ना विविद्ता का एक ब्यापक स्वरूप होता है ब्यापक मानला बहुत बड़ी विविद्ता होती है विविद्ता हारे छेत्र में होती है भवगोली विविद्ता भारत में पाये थी भावगोलिक कहीं पर पहाड है, कहीं पर जरना है, कहीं पर उचे-उचे कीले बने, टीले बने है, कहीं पर खुब गड़ी खाई है, ठीक है, बहुत बड़ा-बड़ा गड़ा बना है, कहीं पर नदियां है, बड़ी-बड़ी नदियां, कहीं पर छोटी नदियां, कहीं पर घाटी है तो कहीं पर चोटी है कहीं पर पठार है तो कहीं पर संतल मैदान है कहीं पर जो है परकार से आप देखेगा दो मड मिटी है तो कहीं तमाम परकार के तो ये सब हो गई भावगोलिक विविद्टा सांस्कृतिक विविद्टा भी भारत में है किसी का कल्चर कुछ और है किसी कल्चर कुछ कोई धोती कुर्टा पहनता है तो कोई जो है कुर्टा पैजामा टोपी पहनता है कोई गउचा रखता है किसी को आप देखते हैं पगड़ी बांता है चोटी बांता है सिख लोग इसी प्रकार से तो सभी का कल्चर अलग है सभी क भोजन अब दक्षण में जाओगी इडिली सांबर चलता है भारत में उत्तरी भारत में आओगी रोटी सब्जी दाल चावल पश्चमी भारत में चले जाओ पूरवी भारत में पश्चमी भारत में चले जाओगी खास करके तो मच्छी चावल चलता है ठीक है इसी प्रकार से दार्सनिक तो पड़े भरे पड़े हैं भारत का प्रतेज व्यक्ति दार्सनिक है ये बात मान करके चलो हर व्यक्ति अपने आप में विचारवान या फिर विचारक मानता है अपने आपको किसी से कोई चीज पूछो कि तुरंत ज्यान देने लेगा बिना मनलब के ज्यान और अच्छा दार्सनिक ता और बिना में एकता को अस्पस्ट कीजिये थीख अच्छा धार्विध्ता के लामा qué e जातिक विभिध्ता भी आप डेखेते होंगी और बीश다면 आसे और बहुत ज़्याता है फिर्मेद्विध्ता बहुत जाता है ठीक जाती बात जो है ठीक तमाब ब्रकारी जीचे हैं तो धारव विवित्ता में लिखिएगा कि वैसे तो भारत जो विवित्ता में एकता कि जांकी को हमेशा से प्राचीन काल से ही प्रसुत करता रहा है लेकिन मतिकाल आते आते और जद विवित्ता है धारव विवित्ता हमारे चरम पर आती है और आप देखेंगे धीरे-धीरे क्या होता है कि भारत बिभिन धर्मों की जनमस्थली भी रही यह से कि भारत में हिंदू धर्म तो सबसे पुराना है सनातन धर्म तो सबसे पुराना है उसी सनातन से हिंदू धर्म भी है हिंदू धर्म एक प्रकार से सनातन ही है जो कि प्रकार सनातन का एक प्रकार से संगठित रूप है और इसी हिंदू से जैन धर्म निकला बहुत धर्म निकला सिख धर्म इन सभी का उदे कहां से वो भारत में हुआ तो भारत जो है सबसे पहले लिखेंगे भारत बिभिन धर्मों की क्या है जनम अस्थली है हिंदू जैन बौध और सिख इन धर्मों का उदे कहां पर हुआ भारत में हुआ है इसलाम और इसाई धर्म का कहां का उदे हुआ है विदेसों में हुआ है ठीक है यह विदेसी धर्म है लेकिन भारत में आये और आज बड़ी तादाद में मुसलिम जल संख्या भारत में निमास करती है इसाई जल संख्या भी निमास करती है और उपरी तोर पर उन धर्मों में हमें भिनता भी दिखाई देती है किन्तु सभी के मूल सिध्धानतों में समानता है चाहे इसाई धर्म हो, चाहे हिंदु धर्म हो चाहेबप्त हो पार्शी हो धरम हो यूदी कोई भी धरम हो सभी का लक्ष यही होता है कि आच्छे कारी करें और जो है किसी को दुख ना पहुंचाएं हर धरम होता है कोई धरम नहीं चाहता है कि आप दया की भावना न रखें तो किलेर हो गई बात है तो यह होता है, धार्मी विविधरता, ओके, किलेर हो गई, आगे समझते हैं, ताथ्रा प्रसाप प्रसाम के समझ दोटाक है, जिया सगोरिय के अनुसार, भारतिय विद्या अभिगम का महतो बताईहिए, जिया सगोरिय की बात की जाए, तो ये पहला इनका महत्व है भारतिय विद्या अभिगम का पहला महत्व है कि भारतिय आरिसमू लिखेगा भारतिय आरिसमू के भासाई संदर्व में जन जाती एवं जाती के अन्ता संबंद को खोजने का प्रित्न की आयाता है किसके द्वारतिय विद्या अभिगम के द्व आभी गम के द्वाराराम कर सकते हैं दूसरा इसका महत्विए जी इस घुरी कएते हैं कि प्राचीन भारती इतिहास यह प्राचीन गरंतों से संग्याओं तथा अवधारणों निर्देशन किया जा सकता है और जो अवधारणात्मक था मिसले सदात्मक दोनों अभिपरायों क लिए उपयोगी हो सकता है तो इस प्रकार से प्राचीन भारते जो ज्यान है जो अभीगम है अभीगम मारे एक प्रकार से ज्यान ही होता है तो प्राचीन भारते संस्कृती ज्यान रहा है जो तमाम प्रकार के जो पुस्तके हैं आरे चाहे उपनिसद हो चाहे वो बेद हो चा आस्त्र के बारे में हो, सभी के बारे में आपको जानकारी मिलती, इतिहास के बारे में हो, ठीक तो जीयेस घुरी के रूषार भारती विद्या आभिगम का यही महत्तो है, जो कि मैंने आपको बता दिया, आगे समझते हैं अगला प्रसन आगला प्रसन आपकी स्कीन पर ठीक है और समयुक्ति परिवार के अगर हम बात बताईए आपका तो समयुक्ति परिवार से बिलांग आपने भी क्या होगा गाओं गरा कि जदने भी लोग होगे हमने भी किया है कोई दिक्कत नहीं है तो समयुक्ति परिवार में क्या होता सबसे पहले जानो समयुक्ति पादन की संगठित ब्योस्ता होती है, खेती करेके तो सब मिलके चाचा उजई हैं, आपके बढ़के पापों जई हैं, ठीक है इसी प्रकार से दादा भी जाएंगे, और भी अगर आपके चार पांच भाई हैं, आपके चाचा गलड़का हैं, पापक गलड़का हैं, बड़े सब ही लोग जाएंगे खेती करने साथ में, तो कार जो करेंगे, या उतपादन जो भी करेंगे, सब ही लोग संगठित वो करके करेंगे, ठीक, टिसरी चवती विशेस्ता संयुक्त पूजी होती है सब कमा धमा करके चाहे जो बहिर कमारा चाहे अंदर कमारा कुछ मातरा में पैसे बचा करके बाकी मालिक को देता है जो कि परिवार का मुख्या होता है और वो परिवार का मुख्या क्या करता है घर को चलाता है सबजी लाएगा तेल लाएगा नोन हर्दी मिल्चा तमाम परकार के जो नोन मने नमक तो इस परकार के चीज़ों को एकठा करता है तो यह होता है संयुक्त परिवार में संयुक्त पूजी इसके अलामा जो होता है सामान भरण पोसड होता है सभी लोग खाना एका जगा ठीक है चटबा है कि सभी लोग एक ही धरम के लहेंगे एक ही दायत तो हुगा सभी का ऐसा नहीं कोणो हिंदू का है कोणो मुस्लिम धरम अपना रहा है उसी घरही में वह ऐसा तो तो परिबार नहीं कहा जाएगा उसको उसमें कुछ बिभेदा आ जाएगा तो सामान धरम होत मुख्य भूमगा निमाता है प्हलाने को टमागु कल्ला तोड़ दे जाना है इसको यहाँ पर जाना है उसको भैस गोरू देखना है इसके अलावा त्वाम प्रकार चीज़ों को समझाता है ठीक तो यह होता है जो है सभी के काम जो होते हैं आपस में बटे होते हैं सभी लोग में जुन करके काम सारा निफ्ट आ लेते हैं ठीक तो यह सभी परिवार होता है आप समझ में आ गई ठीक और हिंदू परिवार विवस्था को सभी परिवार ही कहा था चुकि हिंदों में सभी परिवार परणा जी या स्यामा चर्ण पर यसी दूबे का फुल फार्म क्या होता है स्यामा चर्ण दूबे यसी दूबे डाक्टर स्यामा चर्ण दूबे बहुत बढ़ी हां समासास्त्री हैं भारत का समासास्त्री हुए भारत में जनम बाइंड के तो भारते समासास्त्री तो बढ़ी जानकारी नहीं संयुक्त परिवार के बारे में रही और कहात है संयुक्त परिवार के बारे मा यसी दूबे महोदे कह रहे हैं कि यदि कई मूल परिवार एक साथ रहते हों मूल परिवार मलब छोटे छोटे परिवार ऐसे कि दो विवाहे जोड़े हैं उनके एक बच्चा बादा आपके आपके पापा और आप ये सभी लोग एक साथ रहते तो भी सेंट परिवार हम कह सकते हैं छीक है दू तीन पीड़ी कम से कम तो स्यामा चर्ण दोबे कह रहे हैं कि यदि कई मूल परिवार एक साथ रहते हो और इनमें निकट का नाता हो ऐसा नहीं कि तकर आ रहे हो तो दिन डाल लाठी चलत हो घर में मारे हो तो उस प्रकास से नहीं यदि कई मूल परिवार एक साथ रहते हो और निकट का संबन्ध का पाय जाता हो या निकट का नाता हो एक ही अस्थान पर भोजन करते हो सभी लोग बैट करके एक आर्थी किकाई के रूप में कारी करते हो सभी लोग तो समलित रूप से हम उस परिवार को जो की ऐसा करते हैं उनको सभी परिवार बोल देते हैं या कह देते हैं या कहते हैं या माना जाता है ये कहते हैं ऐसी धूबे और निश्चित तोर पर ये परिवासा इसमें कोई आछेप नहीं है कोई मंडन खंडन नहीं कहा सकता है इ पेरिक साब से सिदूबे की और ये परिभास्ता जाहर सी बात है अच्छी है धन का समान वित्रण होता है खर्च की बचत होती सविंगतु परिवार में राश्टी एकता को प्रोशाहन मिलता है बड़े बूर्णों का उपदेश भी इसमें मिल जाता है सविंगतु परिवार क कि मुख रूप से आप देखेगा कई सारे जो है गुण भी होती है पहला गुण इसका ये है कि बच्चों का समुचित पालन पोस्ण हो गया दूसरी बात है परोब कारियों सामय जीवन हो जाता है तीसरा ब्रद्धावस्ता में सुरच्छा की भावना रहती है चौधा परतने हुआ खट पर तो ला गए रहें यहां दस ब्यारा लोग रहेंगे घर ही वा तो जगड़ा लाई तो हो भे करें आम बात है चला करता है तो पहला दोस इसका यही है कि दूसरा दोस है कि परोब कारी दूसरा दोस क्या है इस्त्रियों की दुर्दसा हो जाती है अतना श Estate मनऊ होए जात है कि मैं इस्तरी के दुर्दसाया कि आप सोच तो गाहना बनवाए लिए पसे बहना है कि उतव अगर तूब वनवाए लयो जालीं जादा पैसा कमातो во लिए सज Mädels कि मैं गमातो से समय में कमातले तो आपने पिता इसे पुझबो की गहना बनवाए दी, तो कहेंगे अभी देखो थोड़ा सा ये काम निप्टा ले फिर उसके बाद में ऐसा, ये चीज़ है, तो इसे क्या होगा कि बैमन उस्ता धिरे-दिरे फैलती, तो क्लेज भी फैलता है, इर्सया फैलती है, अगर आप जाए के गहना लेओ, पहिनाए दियो, तो आपकी पत्नी तो आपसे खुस हो गई, लेकिन अउर्जवन सब लोग हैं, वोग तुर्द नाराज होजी हैं, इर्सया वहीं से क्या होगा कि देखो ये ज़्यादा कमा रहे हैं तो अपना धौश जमा रहे हैं गर में, ये चीज होती हैं, कभी-कभी क्या होते हैं, गाउं वगारा में, चार-चाथ दोस्तों को बुला लाएं, खाना यहीं पर सब लोग खाएंगे, अच्छा गउं बताते भी नहीं से कि बाहरे नात बरिस्तेदार्या कोई आ गया, अब घर मां बिस्कुट है, या मिठाई है, पानी पी जगड़ा भले होएं, उनके घर से रहा था है, लेकिन थोड़ा सा उसी में से कुछ लेन देन का मामला चलता रहते हैं, बहिंते नी बिस्कुट रखे हैं, देती हैं आज का, रिस्ते दार आये हैं, फलाने के ससुन, अच्छा अच्छा, तुरंते वाजों अवल क्वाल्ट और तीसरा दूसिसका ये है कि बाल विबाह को प्रोश्ताः सविक्तु परिवार के द्वारा मिलता हैं, बाल विबाह को, ओके और चौती चीज ये है कि अधिक संतान पादन भी इसमें होता है, खर्चा का जादा लोट नहीं होता है, सबी लोग सभी लेकिन परिए तो परिवार अच्छी परिवारी विवस्ता है यह होता है यह सब चीजे लिख दीजेगा हो जाएगा आगला प्रसन है वर्ग से आप क्या समझते हैं वर्ग क्या होता है वर्ग की बात कि अगर हम करें तो वर्ग की परिभासा को देते हुए आगबर्दम निमकाफ कहते हैं कि एक समाजिक वर्ग उन व्यक्तियों का योग होता है जिसका आवस्यक रूप से एक निश्चित समाज में समान समाजिक पद होता है दूसरे बिद्वाने लेपियर, लेपियर में होते कहते हैं कि एक समाजिक वर्ग सु असपश्ठ सांस्कृतिक समू है जिसे की समपोर्ट जनसंख्या में एक विशेस अस्थान थवापत परापत होता है उच नीच की भावना होती है दोनों में उच नीच की भावना या वर्ग हो गया है वो हो गया जिसकी आयू जादा है वो बड़ा माल लेता है अपने आपको तो ये आयू के हिसाब से वर्गों का निधार होता है धन के हिसाब से निधार होता है लिंग के हिसाब से आप इस तरी है पुरू से इसके हिसाब से वर्ग का निधार होता है आपका टैलेंट क्या है योगिता के हिसाब से भी योगित निधार होता है ठीक है राधाधिक सक्तिया के पास क्या है इससे भी आपका समाजिक वर्ग निधारत होता है यह होता है वर्ग समझ में आ गया समाजिक वर्ग का ताथ पर उन वेक्तियों के समूह से होता है जिनकी किसी समा समानी सिती होती है जब समाज की कुछ लोगों में एक समानी समानता होने के करण उनकी सिती में समानता होती है तो इस समानी सिती प्रात्यमिक्तियों के समूं को हम वर्ग कहते हैं और ऐसी प्रकार से कोई निम्द वर्ग होगा यानि कि समान यह से क्यों मालते हैं दस लोग हैं दस लोग जो है 20-20,000 रुपए समाज में कमा रहे हैं तो वो एक वर्ग के लोग हैं और वही पर दस लोग जो हैं वो 2-2,000 रुपए महिनम कमा रहे हैं तो उनका वर्ग एक दूसरा है और कोई 1-1,000,000 रुपए कमा रहे हैं तो वो वर्ग दूसरा है तो इस परकार से ये वर वर्ग हो गया आपका धन के हिसाब से इसी हिसाब से आयो कोई बुढ़ बुजर गया तो बुढ़ों का वर्ग हो गया जवान है तो जवानों का बच्चे हैं बच्चों का वर्ग यह सर ठीक तो वर्ग हो गया समझ में अगरे एक पूजी पती वर्ग संगर्स की विचार धार कालमाक्स ने दिया है ठीक ये सब तो आप लोग जानती होंगे तो ये सब चीजे होती है समाज में वर्ग वर्गों के बीच में संगर्स होता रहता है जो अमीर है वो अमीर होता आता है तो इससे गरीबों को दिक्कत होती है और जो गरीब हो और गरीब होता है तो जो कि उसक हिंदु विवा की पहली विषेस्ता रिखो वैसे विवा क्या होता है विवा जो होता है विवा इस्तिरी और पुरुस को परिवारिक जियों में परवेश कराने वाली संस्ता होती है यह बोगाडार्स महदय ने कहा था और गिलिन और गिलिन ने कहा विवा की परिवासा को दे पहली विशेस्ता हिंदु विवा की ये है कि हिंदु विवा क्या है एक धार्मिक संस्कार है भारती धर्म गरंतों को जब आप पढ़ेंगे तो उसके अनुसार आप देखेगा कि भारती धर्म गरंतों के अनुसार विवा जो होता है धार्मिक संस्कार होता साथ कहते हैं कि सा साथ साथ या साथो जनम तक गाना अगर आप लोग सुनते होंगे तो आप पुराने गानों में असी के दसक और नबे के दसक के गानों में आप लोगों ने साथो जनम के बंधनों के बारे में गाना सुना होगा कि साथो जनम के बंधन में चलो बंध जाएं इसलिए साथ फेर करके हमें प्रण लेते हैं कि हम साथ जनन तक अपना रिस्ता बनाएंगे अभी बतिया लगे कि एक कई जनव मार पीट कई लेते हैं घरी पूंस देखें बीस-पचीज दिन बीता रहें कि जगड़ा हो एक शुरू चले यह होता है आपका पहला एक धार्मिक संसकार है हिंदु विवा दूसरा इसकी विसेशता है कि एक विवा हिंदु विवा की दूसरी सबसे महत्रपुन विसेशता यह है और सबसे अच्छी विसेशता है कि प्रारंब से ही आदर्स विवा एक विवा ही माना आता है और हिं की बात है लेकिन हिंदू में एक विवाही आदर्स विवाह है अगर आपकी पत्नी मर जाती है तो आप दूसरा विवाह कर सकते थी हिंदू में ठीक या फिर ऐसी सिति हो कि आपकी पत्नी की बच्चे ना हो पत्नी कह रही कि साधी कर लो चुकि बच्चे का काम उसे भी तो पत्रिनी मर गहिए तो आप साधिक कर लिए और थी बीच वोगाई उसको मानता नहीं दी थी और थी पर चले भीड, सती पर था इस तरी तो कूच जाए आपके साथ atenção में और आपका हाई नहीं कूदili आपको कूद Jenya कुछ नियम में अंतर होना चाहिए इस्तिरी पूरुस में हम यह नहीं करते हैं और यह कभी भी नहीं हो सकता ठीक है चुकि ऐसा सरकार ही नहीं कर रही है चुकि प्रकरती न ही आपको अलग बना करके वेज़ा है अलग होते हुए भी इस्तिरी पूरुस एक दूसरी की पूरुस नहीं सकती ये सभी को पता है तो ये तो जरूरी है भाई तो ऐसे नियम जो की समाद में ऐसे कि अगर इस तरी बताओ आप मर गए तो आपके लिए वो भी अपने प्राणों का दा कर दे ये कौन सा नियम है भाई बिल्कुल ये खतम हुआ बहुत अच्छी बात ये को पूरुस का सुनियों की कूद परह हुए अपने पतनी की जो चिता में नहीं सुना होगा न तो इस तरी काहे लिए कूद है ये विचार धारा हुए दूसरी बात नकारात्मक पॉइंट ये था इसका ये कि इस तरियों की बात या नकारत्म की स्थिति अच्छा इस्थियों को देवी माना याता था लेकिन बीजी में कुछ हुआ की कुछ लोग आये जिन्होंने इस्थियों को क्योल भोग की वस्तु समझा वो अलग की बात है तो अलग-अलग समय में इस्थिति है हिसाब से परिवर्तन होता रहता है और परिवर्तन ही परकृति का नियम है और इसके हिसाब से जब भी परिवर्तन हो समाज में तो आपको उसमें ऐसा नहीं कि आपको परिवर्तन आप रोग लगी परिवर्तन नहीं रोग लगी परिवर्तन जो होता है परकृति के द्वारा क नहीं होता था बिधवा अगर है अगर मालते सती पर्था जब बंद हुई सती पर्था के बाद में एक और समय से उत्पन होगी बिधवा की अब बिधवा की समय से उत्पन होई चुकी अब बिधवाय बढ़ने लगी तो लोग बिधवाओं को देखते सुबा देखो अगर ब बिल्कुल भी नहीं है, ये एक रूड ही है, एक प्रकार से एक मनोगण चीज़ है, तो इस पर आप इस वास ना करें, ऐसे चीज़ चाहे हिंदु धरम में हो, चाहे मुस्लिम धरम में हो, सिक्ष धरम में हो, थोड़ा समझ लीजिए, किसी भी धरम में जो भी बुराई है, उ अपने धरम की बुराईयों को पहचानो, दूसरे धरम की बुराईयों को न टटोलो, उसके उपर टीकाटेपड़ी ना करो, आपके धरम में जो बुराईयां है, उनको खतम करो, अच्छाईयों को लाओ, क्या हमारे धरम में ऐससी चीज़ लाएं, जिससे अच्छाओ, कोट कह रहा तो आप जो है आप उसका विरोध करोगी वो सोच समझ करके वहाँ पर पढ़े लिखे लोग कोट में बैटे हैं वो जो निरड़े लेंगे वो सर्वसमती होने चाहिए उसके निरड़े के लाब चाहे आप हिंदू हैं चाहे मुसिलिम हैं चाहे सिखें चाहे हिसा अपने हिसाब से करें लेकिन धरम में जो नकारात्मक पॉइंट है उनको कोड भी कतम करना चाह रहा है तो उसको आप accept करो कि हाँ चुकि पढ़े लिखे लोग वहां पर वेविन हिंदु धरम के लोग भी, मुस्लिम धरम के लोग है तमाम सारे धरम के लोग बहुत ज़ज बने हुए है तो वोग विचार भी मर्ज करते हैं, वकिल लोग बहस करते हैं उस पर, अपने अपनी बाते रखते तो वो लोग पढ़े लिखे समाज है, तो वो ज librarians say, हम लोगों से जादा पढ़े लिखे, हम लोगों से जादा जानकार है, विक्धार करेंगे है हुद्य क्या एक्षा हच्चा होगा तो इसको accept करना चाहिए, उगा só तो तीसरा चीज यह है तो विधवा पुनर विवा का जो प्रकार से चीजे हुई अच्छी बात है तो भाई अगर विधवा पुनर विवा भी हो आज विवा विच्छेद भी हिंदों में विवा विच्छेद नहीं था विधवा विवा नहीं था सती पर्था थी इस अभी का आंतो हुआ क्यों आंतो हुआ क्यों कि यह सबनाकारात्मक पॉइंट थे हिंदू विभा के लब हिंदू के यह चीज तीसरा चीज है अंतर विभाः अच्छा जब भी आप लिखिएगा कापी में खुल करके लिखो यह मतलि लिखना कि इसे कि प्रोफेसर की बुराई या टी लेकिन सत्यता को कभी मैं छोड़ना मेरी पैर दोस्तो सत्य पर अपने डिख रहना अपने धर्म पर डिख रहना धर्म माने क्या होता है जो आपका कर्तब्य है अपने कर्तब्य को अपने निष्ठा से बीना आलस किये हुए अपने कर्म निष्ठा को आप करते रहेगा वही आपका सर्म परतम धर्म होता है मेरे पैदोसों ये बात ध्यान देखेगा और ये जो सिखाता है आप देखिएगा कर्तब निष्ठा आप सीख सकते हुसानत धर्म से हर्मान जी मकरंदवज दोनों ये बाप बेटे हैं लेकिन जान भी जाते हैं कि हमारा लड़का ही है पातालो की सुरक्षा करता है लेकिन फिर भी आप देखिएगा एक कर्तब निष्ठा है एक तो राम की कर्तब निष्ठा है हर्मान में और एक जो मही रामड है उसकी कर्तब करतब का निर्मान करुंगा पिटा lü युद्ध करते से आप हार एक छेतर में जब भी अप हिंदु दरम गरंद उठाएगे तो करतब निष्टा की भावनहर में प्रेरीत आपको मिलेगी तो अंतर विबाहन है अ आपनी ही जातियों में विवाह होता है और अपनी जाती से विवाह करना बाहर विवाह करना सही नहीं मानायाता यह एक विसेश्ता और चौती विसेश्ता है सगोत्र सपरवर और सपिंड बहिर विवाह यानि कि सगोत्र में अगर गोत्र आपका एक ही है तो विवाह नहीं आपका प्रवर एक ही यह विवाह नहीं होगा आपका एक प्रकार समझ लिए सा पिंड सा प्रवर सा गोत्र जैसे मालेते हैं विवाह में आपका गोत्र गोत्र समझते हैं गोत्र होता तो गोत्र अगर आपका से मेरा गोत्र आपका पड़े मेरा गोत्र पड़ेगा गर्ग गो तो साब पिंड होता है इसी प्रकार से साब परवर विवा भी नहीं होता है तो ये सब एक प्रकार चीज़े होती है ठीक है आगे समझते है अगला परसाब देखेगा अगला परसे भारत में जनसंक्या ब्रदी के दो कारण और दो परड़ाम लिखे बढ़िया प्रसन है तो जनसंक्या ब्रदी का पहला कारण तो ये है भारत में कि गरम जलवायो है भारत की कुछ लोगों ने गरम जलवायो को भी जनसंक्या ब्रदी का कारण बताया है और गरम जलवायो के कारण आप देखेगा छोटी उमर में परिपकता आती है और प्रजनन अवधी लंबी हो ज जाती है ठीक है तो इससे जनसंख्या बढ़ सकती है पहला कर दूसरा करण अब लिख दीजिएगा आसिक्षा यानि भारत की बात के तो भारत में आसिक्षा बहुत जादा है और जनसंख्या बिर्धी कांड सबसे महत्पूर्ण तो आसिक्षा यह क्योंकि इससे लोग परिव पर भी आदारित है लेकिन कभी कभी क्या होता है कि बिज्ञान भी चकिते रह जाता है और प्रकृति बाजी मार ले आता है प्रभू बाजी मार ले आते हैं तो कहीड़े कहीं पर यह चीज़ तो ठीक ही है कुछ विश्वास जरूरी है बहुत विश्वास करना एक्दम से ज्यान भी स्वास करना जरूरी नहीं है लेकिन भगवान को छोड़कर आप जाएंगे कहां यह विज्ञान चंद का है बहुत कम समय के लिए छड़िक है लेकिन वो दिर्खकालिक है मेरी पैर दोस्तों इस्वर दिर्खकालिक है आध्यात्म दिर्खकालिक है विज्ञान अ पात्माः आजर अमरोर अवि नासी है नैनम छित्वी दास्तराणी नैनम धाति पाव कहा नचैनम कलेद यंतियापो ना सोसेत मारूताहर ओके आगे समझते हैं तो इस परकार से जे होती हैं तो यह हो गए दो कालण आप दो परेडाम सुनो जन संक्या पढ़ने के पहला परे चलब कारण बढ़ने से आर्थिक समस्यां होगा है कि किसी भी देश यदि संख्या के कारण से समस्यां हो जाती है कि वह बढ़ती है भासा संबंदी विवाद होने लगते हैं तमाम परकारिक चीज़ें होती है अच्छा अगर ही पर पूछने था कि जन संक्या प्रदी को रोखने के दो उपाई भी बता दो चले उपाई भी समलो पहला उपाई है कि परिवार नियोजन के पहलो पर विसेश बल दि बीया है यह पिर निरोध वगरा तमां पर опरकारीक चीजे जो हैं जिसते क्या होता होते है जन संक्या ब्रदी हम भुательно कर vibes कि अ मिसके अलावा दूसरी चीज के है किस शिक्षा सर्वार कि अब नब्लब तुक्श्या का प्रचार क्या मंदलब तो यहां परिवार नियोजन के परती लोग ज्यादा जागरूप होंगे और इसके करण से क्या है कि जन संक्या बृद्धी को मुरोग पाएगे तो जन संक्या बृद्धी के कारण बताया हमने परेडाम बताया और उसके उपाये बता दिये वो के किलियर होगी बाते आगे समझते हैं अगला परसना आपके समक्चा जोगा है राश्टी एकिकर्ण की आवधार्डा क्या है राश्टी एकिकर्ण की आवधार्डा क्या है वही फड़ावर से बताने का प्रियास करिएगा राश्टी एकिकर्ण की गर बात की जाए या फिर एक भासा तीज देवहार आदी के प्रभावित होने नथा मांसिक दिश्टी से सभी लोगों में एकता की भावना उत्पन होने के रूप में रास्टी एक क्रण कहलाता है कहने का मलब यह है कि रास्ट में सब एक जैसा हो सभी लोग एक दूसरे में परस्पर क्या हो अन्यो नसरत का सम söynd रखते हो सभी लोग आपस में क्या रखते हो कि छोटी छोटी राज परक को कि एक बड़ी देश कर निमाड करे और सभी देश परति समर्पित हो यह होता आपका रास्टी एक इकड़ वैसे राष्टी एकड़ की परिभासा को देते हैं डाक्टर संपूरा दुन्द कहते हैं कि राष्टी एकड़ एक मनोबे ज्यानिक तथा सैचिक प्रक्रिया है मन में जन साधान के प्रती एकता पारस परिगनर भड़ता सामान नागरिकता की भावना राष्ट के प्रती भक्ती भावना सन्निहित है ये राष्टी की गण की परिभासादी किसने डाक्टर संपोरा दने राश्टी के गण में मुखी रूप से आप देखेगा कई सारी बाधाएं जैसे कि भासावाद इसमें बाधा उत्पन करता है तो आप से पूचता कि भारत में राश्टी के गण में कौन सी बाधाएं उत्पन होती लिखी है तो भासावाद पहली बिसेस्ता, दूसरी सामपरदा एक्ता, तीसरी बाधा कौन जी जातियता और चोती छेत्रवाद जातिवाद इसके अलावा समपरदायवाद और भासावाद ये चार पहलू है जिसके गाण से क्या होता है राश्टी एक्ता में बाधा उत्पन होती हो के किलियर होगी बातें आगे समझते हैं अगला परस देखेंगे नववा नमबर परस आपके समझतें नकसलवाद क्या है नकसलवाद क्या है ये बड़ी हाँ प्रसन है नकसलवाद के अगर हम बात करें तो नकसलवादी आतंकवाद का आसा है और नकसलवादी परकार से आतंक तो पाद, जो अपना लक्ष बताता है, समाजिक आर्थिक नियाएपर आधारित विवस्ता की अस्थापना करने के लिए, आपस में सरकार के नियमों को नहीं मानते हैं, सरकार के नियमों की खिलाब जाते हैं, नकसलवाद यही होता है नकसलवाद से आप देखेंगे जिसे कि बिहार में आप नकसली को देखेंगे नकसलवाद को बंगाल में भी आंदर प्रदेश में 36 गड़ इन सभी राज्यों में आप नकसलीों को देख सकते तो यह नकसलवाद हो गया दस्वा पर साम के समझे धर्म के प्रचार धर्म के चार प्रकार ये अथवा महतो बताईए धर्म के चार प्रकार ये अथवा महतो बढ़िया प्रसन है भई धर्म क्या होता है धर्म आध्यात्मिक सक्तियों बिस्वास है ऐसा किस ने का टालर ने का एड़वर्ट टैलर करें करता है कि धरम क्या है आध्यात्मिक सक्तिय मिस्वास से परिभास आती है ध्यान नेखियेगा बड़ी important परिभासा है धरम की कई सारी विसिष्ट इसे धरम जो होता है अलोकिक सक्तिय मिस्वास करता है धरम आसायम सक्तिय का स्रोत होता है धर्म पवित्रता समदित होता है धर्म बिसिष्ट धर्म परतीत होता है धर्म का ये सारे चीज़े होती धर्म की धर्म के चार परकार क्या क्या है पहला परकार है समाजिक संगठन का आधार धर्म क्या होता है धर्म का पहला महत्या परकार ये है कि समाजिक संगठन जो होता है धर्म के द्वारा होता है समाज में जो संगठन का निर्माड होता है इसे हिंदु लोग आपस में एकठा होते है कि इसका करण क्या है कि हिंदु की में एकता हो जाती है मुसिलिमों में एकता हो जाती है सिख्खों में आपसी एक ता ये सब संगठन में बना लेते हैं क्यों चुकि ये धर्म एक ही धर्म के हैं तो संगमाजिक संगठन का आधार निर्माड करने का काम कौन करता है धर्म करता है पहला मैं तो दूसरा मैयत तो आप लिखेगा समाजिंग नियंतर का साधने धर्म अच्छा आप कोई विक्ति धर्म गलत काम कर रहा हो तो अगर आप उसको बताएंगे कि अगर आप ये कर्म करोगे तो आपको गलत दंड मिलब की गलत कारी होगा इसलिए आप देखेगा हिंदू में नरक की जो है अगर आप गलत काम करोगे तो आपको नरक मिलेगा और नरक का भी कटगनी कई परकार से किया गया है कि जिस परकार से आपके कर्म होगा उसी परकार से आपको नरक भी दिया जाएगा कई प्रकार के नरक के बारे में बताया गया है ठीक है उसमें कुम्भी पाक नरक हो जाता है इसी प्रकार से और भी तमाम प्रकार के नरक हैं जिसके प्रकार बताया गये हैं तो यह होते हैं तो दूसरा क्या होता है भई दूसरा को तो समाजिक नियंतल यानि समाज में अगर गलत कर्म जो विक्तिकर नहीं, उनको करनों से रोकना है, तो कहीं न कहीं पे धरम का सहरा लेना पड़ता है, समाजिंग नियंतलम यानि सोचल कंट्रोल में सहायता परदान करता है कौन धरम, ठीक, तीसरा महत इसका यह है, प्रकार इसका यह है, कि समाजिक एकता का विकास करत चुकि धार्मिक जीवन में जो भगवान होते हैं, जो आराध्य होते हैं, उनका भी बचपन नहाओगा, उन्होंने भी परेजीवन को छेतरीके से जिया होगा, इसे भगवान स्री राम, भगवान स्री राम के अगर आदर्स पर अगर हम आप लोग चलें, तो कितना समाज होगा आप खुदी सोच सकते हो तो ब्यक्तित तो आपका कैसा निखरेगा तो ब्यक्तित के विकास में सहायता प्रदान करता है कौन धरम तो यह चार महत्पूर्ण प्रकार जो कि मैंने आपको बता दिये किलिर हो गई बाते इस प्रकार से आप लोगोंने तमाम प्रका किसे आपको समझा करते बताया है आपको कहीं पर भटगने के कोई आवस सकता नहीं पड़ेगी पहला परसना आपके समग्छा जुका कस्बे की विसेस्ता है या निधारक क्या है बताएं कस्बे की विसेस्ता क्या है पहली विसेस्ता वे सभी अस्थान कस्बे कहे जाएंग दूसरी विसेस्ता कस्बे की जहां की नियुन्तम जनसंख्या केतनी हो 5000 हो 5000 से जनसंख्या कम ना हो 5000 से जादे जनसंख्या जहां पर निमासकती सेरिया में उसको हम कस्बा कहेंगे तीसरा दयधारा कौनस ओगा थीसरा विसेस्ता कौनस सी हो गई जहां पूर्षों की कारशिय जनसंख्या का कम से कम वी टीडी भा किर्शी के अतरिकती कारियों में सलगननerson यानि की लगबग और लगबग 70% से अधिक जो है लगबग मलब की जो किर्सी कारे है उसमें सलगनना हो लोग अलनि भैव साई म के वो होता है कस्बा चौथा आप देखिएगा चौथी इसकी विशेस्ता या निधारक तत्तु कस्बे का जहां पर जनसंच्या का घनत तो कम से कम 400 प्रतिवक्ति किलोमीटर हो यानि कि लगबग 1000 प्रतिवर्ग मिल यानि कि लगबग एक वर्ग किलोमीटर में प्रतिवर्ग किलोमीटर में आद देखिएगा वर्ग किलोमीटर में जो है 400 विक्ति निमास करते हैं तो उसको हम कस्बा कहेंगे एक किलोमीटर के दारे में 400 लोग निमास करते हैं तो उसको हम कस्बा बोल देंगे और इसी परकार से पूरी के पूर गड़ना अधिकारी के अनुसार असपस्ट नगरिये सुभिधाये में विसेस्ताइं रखता हो तो उसको हम कस्बा बोल देते हैं ये बात भी ध्यान रखेगा तो कस्बे के बारे में चीज़े हो गई किलियर होगी बाते आगे समझते हैं तीसरा प्रसनाब की स्किन पर आचुका है गरामीड और नगरिये जीवन में क्या अंतर अच्छा गाव और नगर के बीच का होता है कस्बाओ के ये बात ध्यान रखेगा प्रसनाब के समझा चुका कि गरामीड जीवन और नगरिये जीवन में क्या अंतर है पहला अंतर लिख लिखेगा ग्रामीड जीवन पर परियावन प्रदूसर्ण का अभाव ना के बराबर होता है क्योंकि ग्रामों की जनसंक्या नगरों की बेख्चा क्या होती है परियावन प्रदूसर्ण गाव में कम होता है और नगरों में प्रदूसर्ण क्या होता है ज्यादा होता है नगर प्रतिष्ठा जनम पर अधरित होती है आपकी योगिता बैक्तिगत गुड़ो आपकी जो प्रसनल या फिर प्रतिष्ठा मिलेगी समाज में पांचवा अंतरिन दोनों में यह है कि ग्राम इड जीवन अपएक्षा करते कम खुसाहाल होता है क्योंकि ग्राम वासी सर्युक्त परिवार अधिक पसंद करते हैं जिसके कांड से इनके परिवार का आकार क्या होता है और छोटा परिवार खुसी परिवार यह आप टाइग लाइन भी आप लोगो ने सुना होगा ठीक लेकिन छोटा परिवार क्या हो आपका दुई थबरा को नो आप पड़ा पड़ा कंफर्टिब मारिस तो आपका आकरबो आपका भाई होत अगर आपके बापा होते वैसे ये सफा सरकार में ही सो नंबर आ गया था 112 आकर के योगी जी बाबा ने किया है चलिए अगला परसम देख लेते हैं चौथा नमर पर देखिएगा भारती बिद्या अभिगम की सीमाएं बताइए भारती बिद्या अभिगम की आधार पर आप देखिएगा और भारत के पारसपरिधा प्राचीन जो ग्रन्त है उनकी आधार पर भारत में अनेक भारती समाज का अध्यन करने का प्रेतन किया है और इसको अध्यन का आधार बताते समय इसकी निम्न सीमाओं पर भी ध्यान रखने का प्रियास की है लोगों ने बिद्वानों ने और कौन को सी सीमा भारती बिद्या जो हमारे उपनिसाद या बेद पुराण है या फिर जो भी गरंत हैं भारत के प्राचीन गरंत हैं उनसे समाज सास्वी अध्यन बहुत स़ारे हुए है तो उसी को भारती विद्या अभी गम करते समय उसकी कुछ सीमाय होती है पहली सीमा कौनसी है जो प्राचीन गरंत हैं इंगरंतों के समस्त्य अध्यानों का आधार किया है कलपना और धरम है इसके फ़ल सरुप इसमें बैज्यानिक तथ्यों का पूर्ड अभाव होता है ठीक ही ये बात तो इसको ध्यान रखना चाहिए कि इसमें अगर बैज्यानिक ता के साथ हमको करना है तो कुछ अभाव होगा चुकि पूर्ड ब्याख्या है नहीं करेगा दूसरी बात है कि बैदिक काल से लेकरके इस्मृतिक काल तक के समस्त गरंतों का अधार धार्मिक है ना की समाजिक है और समाजिक अधार के अभाव में इन गरंतों को समाज सास्त्री अधिनों के अधार के रूपे नहीं लियाया सकता ये भी वाद धाने कि तो यानि बैदिक काल से लेकर के इसमिर्थी काल तक हम समाज के अधन में नहीं ले सकते तीसरी सीमा इसकी ये बताईगी विद्वानों के द्वारा कि प्राचीन भारत में उपलब्द समस्त समाजिक व्रामडों का प्रबुत रहा है अता इन गरंतों में प्रति झुकाओ का पाया जाना सरुष्वाविग रहेगा और इस प्रकार के पच्च पाथी गरंतों के अधार पर समास सास्तिन निशकर्स नहीं निकाले जा सकते तो ये भी ध्यान देनेगी बात है चोती ध्यान देने एक बाद दिये कि इन गरंथों में परस पर एक रूपता भी नहीं पाई जाती है विभिन गरंथ परस पर बिरोधी बिचार भी प्रसुत करते हैं उधाद के लिए जाती के उत्पत्ती को ले करके विभिन धर्म गरंतों में बिरोध की भावणा उत्पन होती है तो इस प्रकार से ऐसे परस्पर बिरोधी अध्यनों को समाशास्री आधार के रुबे नहीं लिया सकता है लेकिन ये तीन चार सीमाएं होने के बावजूद भी भारती विद्या अभीगम एक महत्पूर्ण स्रोत महत्पूर्ण आधार के रूप में हमारे समझाता है जो कि क्या करता है जो कि मेरे प्यारे दोस्तों जो है भारती समाशास्री अध्यन करने के लिए उप्यूक्त साधन होता है उसमें कोई दो राहे नहीं है ओके आगे बढ़ते हैं अगला प्रसान चुका है पांचमा नमर पर देखें डाक्टर गुहा ने जनजातियों का भवगोलिक वड़न किस प्रकार किया प्रस्न बड़ा ही अच्छा है डाक्टर गुहा एक बड़े विद्वान है उन्होंने क्या किया प्रस्न पूचा जारा है कि डाक्टर गुहा पहलें झन्जातियों का भॉगोलिक वर्ण들 किस्प्रकार किया डाक्टर बीयस गुहा की गरबात किया तो इन्ने ब्हुंगोलिक आधार पर भारती जन्जातियों को तीन मुक्ह प्र अ्तार थीक है दो आए गया है मजूमदार और मदान ने भी बीएस गुहा द्वारा दिये गई इसी वर्गीकर्ण से जो है संतुष्टी जताई है तो मजूमदार और मदान जो की डाक्टर बीएस गुहा के समर्थन में हैं तो तीन प्रकार की चीजे हैं जो कि मैंने आपको बता रहा हूँ पह बीएस गुहा ने ठीक जो हूँ जो उतर और उत्तरी पूर्भी छेत्र है इसमें आद देखेगा जम्मू कस्मीर से लेकर के हिमान चल की और बढ़ता हुआ बहां भारत के उत्तर पूरी प्रांतों में फैला हुआ है और इसमें जम्मू कस्मीर हिमान प्रदेश पंजाब, उत्तराखंड उत्तर प्रदेश असम बिहार का दिकान सिस्सा अरुनाचल प्रदेश देलिजी आप मिघाले नागलेंड सिक्किम तिरपुरा पस्चिम बंगाल का उत्तरी छेत्र इसे सभी में आप देखेगा खासी गारो थारू कचाटी नागा रामभा कूकी खंपा जोन सा भूटिया लहोला लेपचा कनोवा गद्धी मीरी यह तमाम प्रगल जंजातियां उत्तर और उत्तर ही पूर्वी छेत्र में रहते हैं रटर बियस गुहा कहते हैं दूसरा छेत्र कौन सा है मद्ध छेत्र मद्ध छेत्र का संबंध जो है आप देखेगा जो दक्षड बारत को यमुना और गंगा के मैदानों से अलग करते हैं इसमें आप देखेगा जो है बिंध्या चल और सत्पुड़ा की यो परबस रणिया हैं वो सब आजाती है और आप देखेगा इसमें मुखे रूप से दक्षडी रायस्थान आता है दक्षडी उत्तर प्रदेश, औरभी भील, हो, खरिया, कमार, कोटा, कमर, सहरिया, कोरकू, यह तमाम प्रकर जन जाती हैं मद्य चेतर में रहती हैं तीसरा यह चेतर जन जाती हो कौन सा दक्षडी चेतर गुहा के अनुसार कृष्णा नदी के दक्षड में इस्थित भारत का संपूर्ण चेतर इसी के इंतरकत है और यह चेतर भारत के दक्षडी पश्चिमी भागों के पहाडी जो हिस्से हैं उससे लेकर के पूर्वी तथा पश्चिमी घाटों तक फैला हुआ है और वरतमान राज्यों में आप दिखेगा तो करनाटक हो गया, आंदर प्रदेश हो गया, तमिल नाडु हो गया, और इसा का दक्षड भाग खास करके यह सब जो होते हैं छेतरों में आते हैं और इसमें आदिके टोंडा जन्जाती हो गया, बढगा जन्जाती, कोटा जन्जाती, कादर जन्जाती, पनीन जन्जाती, कुसंब जन्जाती, उराली जन्जाती, पुलेन जन्जाती, और इसक समुह में छोटी छोटी जन जातिया रहती है ठीक है अंडमाने को बार में इस प्रकार से डाटर बीस गुहा ने भोगोलिक वड़न किया जन जातियों का अगला पर देखे च्छटवा परसना आपके समक्ष है जाति की परिभासा एवं जाति पर्था की भी सेस्ता है बताइए बड़िया परसना है आपकी परिचा के देश्टी से ओके जाति पर्था की परिभासा है नहीं जाति की परिभासा देख लेते भाई मजूमदार और मदान कहते हैं कि जाति क्या है एक बंद वर्ग होता है मजूमदार और मदान का कथन बड़ा फेमस है मैकाईबर पेच कहते हैं कि जब किसी ब्यक्ति की समाजी की स्थिती पूर्ण रूप से पहले से ही नेशित होती है मनुस अपना भाग लेकर उत्पन होते हैं इसके बदले मनलब बदले जाने की कोई आसा नहीं होती है उस समय वर्ग जाती का रूप धाण कर लेता है एक मनलब कि आप जर्म लेते हैं तो आप जिसे ब्रामण रूप से अनुमान सिक्ता यानी वंसान उकर्मण पर आधारित होता है तो हम उसे जाती कहते हैं चार्स कुले कर्थर मड़ा फेमस रही है तो इस परकार दे जाती की परिभासा हो गई ठीक इसके अलामा आप देखेगा जाती पर्था की बारे में अगर बात किये तो जाती पर्था की विसेस्ताओं को समले थोड़ा साम जाती पर्था की पहली विसेस्ता ये है जीयस घुरिये जो है जाती पर्था की तमाम सारी विसेस्ताओं बताते हैं उन्हीं की विसेस्ताओं या अनिवार है कि वह अपने पद और जाती के नियमों के अनुसार कार करें परन्तु यदि कोई सदस्य अपने जाती के नियमों का उलंगल करता है तो उसे या तो दंड दियाता है या तो जाती से निकाल दियाता है इस प्रकार प्रतेक खंड के सदस्यों में समुदाइक भावना प्रकार से पनप्ती उसका जनम होता है दूसरी विशेस्ता सोपान तंत्रिया संस्त्रण यानि कि भारती हिंदू सांस्कृतिक या समाजिक अस्तरिकर्ण मुख्यता देखी जाती पर इधारित रहा है हिंदू जाती कि भिन खंडों में ऊच नीच का एक प्रकार से संस्त्रण यानि की अस्तरिकर्ण रहा है उतार चड़ाओ रहा है ये होता है आपका ज्येस गुरिय ने कहा कि संस्त्र न जो होता है यह जाती पर्था की दूसरी विसेस्ता तीसरी विसेस्ता जो है जियेस गुरी यह बताते है खान पांध था समाजिक सहवासों पर क्या होता है समाजिक सहवासों पर भी क्या होता है भई समाजिक सहवासों पर भी रोक होता है आप देखेगा जो है से की ब्रामभण आप देखेगा जो है ब्रामभणों के हाथ का बना भोजन सभी जातियां खा लेती है लेकिन ब्रामभण जो होता है आनजातियों का बना हो खाना नहीं खाता है ये सब चीज़े ओके और आप देखेगा जो है जल गरहन करने तथा कच्चे पके भोजन के संबने भी छुआ छोद बरती जाती है ब्रामडों में छुआ छोद सबसे अधिक बरती जाती है कुछ काने कुप जी ब्रामड तो स्वयम के हाथ का बना भोजन ही खाते हैं तो यह तमाम प्रगारिक चीज़ें होती हैं तो जैसे कि क्या होता था पहले की समाजों में कि पूजा अगर वो साफ सुथरा खाना बनाए तो आपको खाना चाहिए बिल्कुल खाना चाहिए इसमें कोई दो राय नहीं है साफ सुथरा बनाए बसरते अच्छा ब्रामर लोगों को ये भी बैए होता था कि कहीं ऐसा ना हो कि ये कुछ दूसरा गड़बड़ करके दे दे या फिर प्रकार से अच्छा नहीं दिखता है इसके कान से ना खाते हूँ या कई प्रकार की स्थितिया रही होंगी ठीक है कि या बेचारे वैसे परिसान है इनके हाथों का बना हुआ खाना क्यों खाए या चुआ चुद ऐसी व्यवस्तात हो रही थी समाज में इसको कोई मना ही न प्रकार समझे ब्रामबनों ने कुछ मात्रा में अत्याचार किया और आज वह अत्याचार कहीं पर आप देखिएगा समाज है नियम काईदे से बदल चुके हैं ठीक है अब समाजिक नियम का बोल बाला नहीं है आप कानूनी मापदर्ण चलते हैं कानूनी नियम चलते हैं समास्कile में आप दंडो का बोल वाला जो रहा खातम हो चुका है अब राम मड़ी छत्री और सब लोग समान है कि यह रहूं इसें लोग विचार थारा या कई चीजे उत्पन होती हैं जीक है ऐसे आप लोगों को इसे किमालते हैं जो हमारे निम निवर के लोग हैं उनको आरक्षड मिला तो कुछ इस्तिति रही होगी तभी तो आरक्षड दिया गया आपको इस्तिति खाल बढ़ा दिया गया और अरच्छर दिया गया तो आप आगे बढ़ दिक्कत की बात नहीं तो कहिने कई भी ऊस्तिति रही होगी अब अगर ये कोई कहे कि आपको आगे बढ़ा दिया गया यह चीज तो खला कि कुछ अब जो समण लोग है वो सोचते की हमारे उपर अत्याचाराब हो रहा है ठीक ये चीज़े एक मूबी अभी हाल फिल हाल में आई है उसको देखिएगा एक बार मंडल आयोग जब 27% आरच्छन आया था मंडल आयोग का विरोध उसमें किया गया है और ये मूबी आप देख लिजए अगबार आपके सोचियोलाजी की दिश्टी से इंपोरेंट है चुकि प्रसन आप से पूछा सकता है तो उसमें आप देखिएगा इकोनामिकल बेस पर अगर आरच्छन हो तो ये बेटर रहेगा जो आरच्छन की योग है उसको आरच्छन दिया जाए जो आरच्छन की योग ही नहीं उसको आरच्छन ना दिया जाए सिंपल से परिभासा यही है लेकिन ओड़ बेक के चक्कर में क्या करते है रादनेता लोग लगातार उसी में भासे होई है चाुति विसेस्ता इसकी यह है, जाती बात की क्या, कि समाजीक और धार्मी विसेसादिकार, चीक, इसमे धार्मी विसेसादिकार भी होते हैं sबी लोग ciao, पाजवा चीज़ का विबाद संबंद रधियों भी होता है, हिंदू में क्या होता है, कि जाती जो होती है, अपनी ज आती से बाहर विबाह नहीं कर सकती अगला परसाम देखे सत्मा नंबर परसन है हिंदू विबाह एक धार्मिक संसकार है टिपड़ी कीजिए तो हिंदू विबाह एक धार्मिक संसकार है बिलकुल इसमें कोई दो राय नहीं है हिंदू विबाह एक धार्मिक संसकार है क्यों सं प्रपना की जाती है हिंदू विबाह उन चारों पुरस आर्थों को पूरा करने वाला इस्तिरी पुरुस का टूड बंदन होता है पस्चमी अमलब की आर्थों की विवरीत आप देखेगा हिंदू धरम हिंदू विबाह में योन संबंधों का कोई विशेश महत नहीं होता है इसमें रती यानि की सेक्स का स्थान सबसे अंत में आता है और असपस्टे की हिंदू विबाह एक धरमिक संसकार है कोई समाजी क्या कानूनी समझोता नहीं होता है एक संबिदा नहीं होता है हिंदू विबाह क्या होता है एक संसकार होता है जिसको निरभान करना प्रतेक प अभितर संसकार हिंदू में, दोसरी भी सेस्ता है, इसकी यह आप लिख दिजेगा और इसमें थोड़ी-थोड़ी बाते भी आप लिख सकते हो, तो यह आपका बेटर हो जाएगा दोसरी बात की हिंदू में क्या होता है? अंतर विवाह होता है अपनी जाती के अंदर ही विवा होता है तीसरी बाती क्या होता है स्वर्ग की प्राप्ती हिंदू विवा के द्वारा ही एगर आप हिंदू सास्त्रों में ऐसा वड़न मिलता है कि बिना विवा किये किसी व्यक्ति को स्वर्ग नहीं मिल सकता चाहे उसमें कितने ही पोड़ किये हो चाहे उसमें कितने भी तप किया हो कितनी भी सकती हो स्वर्ग प्राप्ति नहीं होती उसको बहुत बढ़त पहुंचे मात्मा होते हैं आप देखें बड़े बड़े जो साधु मात्मा होते हैं साधी करने के बाद में ही जब वो बान प्रस्त लेते हैं उसके आदे सन्यास आसरम में आते हैं तब उनको मोक्ष की प्राप्ती होती है ठीक यानि चार आसरम होते हैं ब्रामण आप देखेगा पहला आसरम ग्रहस आसरम स्वारी पहला आसरम होता है ब्रहमचर आसरम दूसरा होता है ग्रहत्त तिसरा अस्रम होता है कौल सा बानपरस्त 14 होता है और पीस-स साल के बाद में बचे कुछ है तो आप सन्यासी बढ़ कर सन्यासी बन जाओ ठीक तो यह चीज होता है इसके लाँ बिधवा विवाः पर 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 हिंदु विवाह को आगे बढ़ा देवी मदद करते हैं अच्छा हिंदु विवाह के पांच प्रकार होते हैं कौन कौन से पूझाता कभी कभी हिंदु विवाह के आठ प्रकार होता है ब्रह्म विवाह, दूसरा विवाह कौन सा होता है तीसरा होता है आर्स विवाह, चौथा विवाह होता है प्रजापात विवाह, पाचवा विवाह होता है गंधर विवाह, छटवा विवाह होता है आपका आसुर विवाह, सातवा विवाह होता है राक्षस विवाह, और आठवा विवाह होता है आपका पैसाज विवाह, ये आ बाता-पिता से प्रकार से कहिंद कई पर आप देखेगे का उनसे नहीं पूचते हैं और समधयं स्थापित कर लेते हैं उसे वस्त्रो आरा बोस्त्रों से सुस्जित करता और कन्या को दान में देता है। ठीक ये बात यह ने खिएगा। तो ये होता है आपका विबाह। अठवा नमर प्रसन है कि सामान धरम के लक्षण बताईए मनुसिमर्थी के अनुसार। प्रसन बड़ा ही अच्छा है चलिए भाई मनुसिमर्थी में क्या चीज़े बताईए गई किसमें प्रसन पुछागा सामान धरम के लक्षण। सामान धरम के क्या लक्षण है पहला लक्षण क्यों सा बई जो धार्मि नियम के सभी लोगों समाजों सभी देशों के लिए सामान रोप से होते हैं उसे हम सामान नियम या सामान धरम कहते हैं और हिंदु धरम सास्त्रों के अनुसार संपूर बिस में मानो धरम ही सामान धर रहे धुरती चीक है अपनी जीब धुरती माने होता है अपनी जीब अथवा ग्यानिंद्रियों पर संयम रखना ही धुरती कहलाता है एक्छा और विकार उत्पन होने पर भी जिसका चित बेकरत नहीं होता है आर्था जो धैर का गोड़ बिक्सित कर लेता है वो धीर कहलाता ह धुरती जो होती है ये पहला समान धर्म का लक्षण है दूसरा समान धर्म का लक्षण कौन सा है छमा छमा का ताथ पर होता है सबल अथवा सामर्थिवान जो सामर्थिवान होगा जो सबल होगा वही छमा करेगा तो ये तीसरा जो समान धर्म का गुण है कौन सा है काम और लो लो पर सहिंक सब्सक्राइब कई काम और लो भीन पर जो वह समर्छा है वो समानीकशार्थां का लिने neighborhoods मतलब करें लिकाती और खिरोंगरा नारध में शमेरेavat तो वो आस्तिय होता है चोरी ना करना आस्तिय कहलाता है तो ये सामार धरम का लक्षण है पांचवा सामार धरम का लक्षण क्या है वई पांचवा लक्षण है सुचिता यानी पवित्रता सुचिता वाने क्या होता है पवित्रता मन जीवात्मयम बुद्धी को पवित्र रख मनुस्मृति में इंद्रिये निग्रह पर अतिधिक बल दिया गया है और गीता में भी से धर्म का एक महत्मौन लक्षण माना गया है वास्तों में इंद्रियों पर नियंतर्ण रखने की ही सरबोच लक्ष प्राप्त करना है जब आप अपने इंद्रियों पर सयम नहीं रख पाएंगे तो कोई भी लक्षण आप नहीं दिखा पाएंगे आप अपने धर्म का पारण नहीं कर पाएंगे तो इंद्रियों को अपने बस में करना सात्मा लक्षण इसका बताया गया जो है मनुस्मृति में धी या फिर बुद्धी धी या बुद्धी मनलब क्या होता है बुद्धी का विकास एक प्रकार से किवल बेदो दसा धरम गरतों का अध्यन कर लेना मातर ही नहीं होता है इसका विप्राय किसी चीज के गुड़ों और गुड़ों को समझने की सकती भी होता है यह क्या आच्छा है क्या बुरा है यह भी प्रकार से कहिने के पर यह लक्षण होना चाहिए आठवा लक्षण समान धरम का क्या है आठवा लक्षण है बिद्या बिद्या मनलब होता है केबल सास्तिरों का पठन बाठन ही नहीं काम, क्रोध, मद, लोब, मो, छुद्र, प्रविड्ती इन सभी से छुटकारा पाना ये सब बिद्या होती है ये भी इसका एक लक्षन नववा लक्षन क्या है इसका नववा लक्षन है सत्य जो होता है इससे तात पर केबल सत्य बोलने से ही नहीं होता कि आप सही सही बोल दो इसका मनलब होता है जो सभी प्राणियों है तु कल्यानकारी हो जो सभी के लिए कल्यानकारी है वही सत्य है सभी कल्यानकारी मात्र प्रभू है मृत्यु सत्य है सभी की होती है ठीक तो सत्य क्या है जो सभी प्राणियों के लिए कल्यानकारी हो सत्य है और यही सत्य होता है और इसी सत्य का पालन करना सामान धर्म सिखाता है दसबा मनुस्मर्ति में बताएगा क्या सभी लोग मनुस्मर्ति की बुराई करते हैं जैन लोग बहुत लोग बुराई करते हैं भाईया आप लोगों का जो गरंत बना हुआ है पिर जो कुछ भी बना हुआ है या फिर जो भी धर्म आज ग्यान बता रहे है दुनिया वालों को उन सभी धर्मों को ग्यान देने वाला मात्रिक सनातन धर्म ही है ये बात आप कभी भी टाल नहीं सकते हो सभी का अधार जैन ध धर्म का बहुत धर्म का सिख का या इसी परकार से जो भी धर्म है इसाई मुस्लिम सभी परकार के धर्मों का जो कहिन कई पर जो प्राचीन जो ज्यान है वो कहिन कई पर सनातन ही है ओके और दसमा जो लक्षन है इसका कौन सा है अक क्रोध क्रोध जो होता है आप देखेगा क् क्रोध की सिती में मानों की समझतिंदरियां उस पर अपना अधिपत्य जमा लेती है और क्रोध जो होता है प्रकार से आपके बुद्धी रूपी सूरज को ढख लेता है तो क्रोध रूपी बादर बुद्धी रूपी सूरज को ढख लेता है ये किसमें बताये गया कि इता का ग्यान है यह ओके ये बाद या नखीगा और इसी करण से आप देखे खें क्रोध जो वक्ति आप ईहंकार क्रोध जो होता है रामण को था विनास हो गया कितना रामण पंडित भी ज्यानिक था अपने जवाने का बहुत बड़ा पंडित था रामण ऑके बहुत ज़्यानी था लेकिन क्या हुआ, एहंकार हो गया, सरवनास हो गया उसका, ठीक है, तो यह होता है, तो आक्रोध करना सिखुआ है, यह क्रोध ना हुआ आपके अंदर, तो इस प्रकार से आप देखिएगा यह चीज हो गई, ओके, यह दस लक्षण है समान धर्म के, नवावा प्रसना आपक समीत परिवार को बेगटित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं, समीत परिवार को बेगटित करने वाले, और परिवर्टित करने वाले कारक कौन-कौन से, कई सारे कारक हैं, वर्तमान समय में समीत परिवार में तमाम सारे परिवर्तन हो रहे हैं, इसके कई सारे कारण हैं, लगातार खतम हो रहा है, बिक्टित हो रहा है, इसका कई सारे कारण है, पहला करण, पहला करण निखिएगा और दोई करण, और दोई करण से क्या हो रहा है, गरामे दोगनस्ट हो रहे हैं, लोग गाउं छोड़कर सहर में जा रहे हैं, इसे कारण क्या हो रहा है, सहरों में परिवार बढ़ रहा है गाववों में सभुती परिवार कम हो सभुटने लगे है याता करूं और फोन से बनाखा नहीं पुआएंगे तमाम परिगर चीजे तीसरी चीजी होती जनसंख्या में बृद्धी जनसंख्या में बृद्धी से क्या हो रहा है संख्या परिवार जो है तूट रहा है चौता क्या हो रहा है जन्नगरी करने लोग नगरों में बस रहें तो क्या हो रहा है ग कि विचारों का उदय होता संहीत्य परिवार स्वचब होने लगते तो यह सब सब चीजी आपको पर तूटने के परिवरतर नहीं देखMe है सब देखेगे यह पसंदीर को टाइब के हैं को आप लोग देख लीजिएगा के व intermittent सब्सक्राइब करने हैं खंडे सा से पांसुप दुमिन परसनों के उत्तर को आपको लिखना आए और मैंने आपको अलेडी बता रखा तमाम सारे जो लेक्टर हैं हमारे चलने पर उपलब्ध हैं आप सभी लोग उसको देख लिजेगा प्रसन आपके समख चाचुगा दो ले लगेंगे लाकर के उसके समपरतकता की विसेष्टा करने इक होने करन लिखेंगा सांप्रतकता इस बाहल सम्फरत buck replacement के लिखेएंगा करन है बात फड़ापट से बताने का प्रियास करेंगे भारत में अधिक जनसंख्या के क्या कारण है अधिक जनसंख्या के क्या परिडाम है बताईए फड़ापट से बताने का प्रियास करेंगे most important person आपकी परिच्छा के दिश्टी से तो भारत में दिखें सके कई सारे कारण है भाई इसको तो मैंने आपको बता ही दिया था कारण को भी बताया था मैंने परिडाम को भी बताया होगा ठीक है सभी को बताया तो यह आप देख लीजिएगा अगला परसन आप देखेगा 12 नमबर परसन दलितों की प्रमुक समिस्याएं क्या है दलितों के लिए किये गए कल्यान कार्यों की वेजना कीजिए most important परसन यह भी आ सकता है अल्प सेंके उको लिकर के परसन जरूर आ सकता है अगला परसन देखेगा सांस्कृतिक प्रतिमान सम्मध भी वित्ता है अधा निर्जाति वित्ताओं पर उप्योगत उधानों से परकास डालिये यह भी परसन आपका अच्छा है एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक और सेर कर दीजिएगा आपको एक बात मैं बता दू कि वीडियो को लाइक औ प्रसन जाम में आ सकता है आप देखेंगा फस्ट एर्डेन हेल्थ का रात आड़ बिज से क्लास हो रही थी आप लोग ने देखा होगा यह कल हुई थी क्लास यह फस्ट क्लास तीस की और आज क्या होगी सेकंड क्लास आपकी हो गई है आप लोग देख दीजिएगा आज से इसका लिखित माड़े पर अबैलेबल हो चुका है आप लोग इस वीडियो को देख लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो तक के लिए जैंजय बारत आप सभी का बहुत बहुत धनी बाद हमारे से जुड़ने के लिए इसी परिकार से अपना प्यार हमेशा से बनाए र